क्या आप भी कई सारे sim card रखते हैं? कुछ सालों पहले मल्टीपल sim card रखने का एक चलन था। यही वजह है कि हमारे यहाँ डुअल sim कार्ड वाले फोन्स इतने पॉपुलर हैं। हालांकि अब कम ही लोग मल्टीपल sim कार्ड रख रहे हैं, क्योंकि कई सारे sim कार्ड रखने की वजह से आप फंस सकते हैं, आप पर कानून कानूनी कार्रवाई हो सकती है और जुर्माना भी लगाया जा सकता है। दरअसल इस बारे में टेलीकम्युनिकेशन एक्ट 2023 में पूरी जानकारी है। इस नियम के तहत एक शख्स के मल्टीपल sim कार्ड रखने की सीमा तय की गई है। साथ ही इस नियम का उल्लंघन करने पर कार्रवाई भी हो सकती है। तय संख्या से ज़्यादा sim कार्ड रखने पर जुर्माना या जेल का प्रावधान है। और sim कार्ड को लेकर टेलीकम्युनिकेशन एक्ट 2023 में क्या नियम है? दरअसल पूरे देश में मैक्सिमम sim कार्ड रखने की सीमा 9 है, यानी एक शख्स 9 sim कार्ड रख सकता है। हालांकि कुछ राज्यों में ये संख्या अलग है। जम्मू कश्मीर, असम और north east licensed service area में ये सीमा छः है, यानी इन जगहों पर रहने वाले लोग मैक्सिमम छः sim कार्ड रख सकते हैं। और इन नियमों को साइबर फ्रॉड रोकने के तहत तैयार किया गया है। तय सीमा से ज़्यादा sim कार्ड खरीदने पर कार्रवाई होती है। पहली बार नियम तोड़ने पर पचास हज़ार रुपये का फाइन लगता है। अगर इसके बाद भी कोई शख्स नियम तोड़ता है तो उस पर दो लाख रुपए का फाइन लग सकता है। टेलीकम्युनिकेशन एक्ट 2023 में फर्जी तरीके से sim कार्ड लेने पर सज़ा का भी प्रावधान है। अगर किसी को फर्जी तरीके से sim कार्ड लेने में दोषी पाया जाता है तो उस पर 50 लाख रुपए तक का जुर्माना या तीन साल की जेल दोनों हो सकते हैं। टेलीकॉम ऑपरेटर्स को एक नाम पर जारी होने वाले सिम कार्ड्स की संख्या पर नज़र रखनी होगी। अगर कोई फर्जी तरीके से आपके नाम पर sim कार्ड यूज़ कर रहा है तो आप इसकी शिकायत कर सकते हैं। डीओटी के पोर्टल से आप बहुत ही आसानी से ये चेक भी कर सकते हैं कि आपके नाम पर कितने sim कार्ड एक्टिव हैं।